हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं डॉक्टर Anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त है, एंजॉय कर रहे हैं। 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर मैं आ गया हूं। Supply chain and logistic management का सब्जेक्ट चल रहा है और यहां पर मैं आपको बता दूं, यदि और ज़्यादा आपको डिटेल की रिक्वायरमेंट है तो डिटेल वीडियोज़ में ये सारी की सारी चीज़ें मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में बताई है, आप एक बार मेरे डिटेल वीडियो रेफर कर लीजिएगा। और बुक भी हमने इसकी अवेलेबल करा दी है, बुक का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप बुक भी बाय कर सकते हो। 199 में हम दोनों ही इसकी बुक डिलीवर कर रहे हैं, आपके एड्रेस पे, ईमेल एड्रेस पे डिलीवर्ड हो जाएगी। 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है? Third party logistic and the fourth party logistic. अब थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक बहुत सिंपल क्वेश्चन है और बहुत सिंपल इसका आंसर भी है। अब लॉजिस्टिक क्या होता है? लॉजिस्टिक वही होता है थर्ड पार्टी, पहले लॉजिस्टिक समझ लेते हैं, उसके बाद ये सारी चीज़ें समझेंगे। मैन्युफैक्चरर को प्रोडक्ट कहाँ पे पहुंचाना है? कस्टमर के पास पहुंचाना है। यही मानते चलते हैं कि डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर किसके पास प्रोडक्ट पहुंचा रहा है? कस्टमर के पास। यानी कि हम, यदि मैं अगर कोई मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ, बुक्स डिलीवर कर रहा हूँ स्टूडेंट के पास में, तो वो मैन्युफैक्चरर टू डायरेक्ट कस्टमर तक आती है, वो स्टूडेंट तक आती है, इसी को लॉजिस्टिक सप्लाई बोलते हैं। अगर ये मैं थर्ड पार्टी करता हूँ, यानी कि मैं खुद के अपने किसी बंदे को ना भेज के किसी थर्ड पार्टी से टाइप कर रखा है, जैसे हमने किन किन से टाइप कर रखा है, हमने फ्लिपकार्ट की कंपनी ई कॉम से टाइप कर रखा है, हमने अमेजॉन की कंपनी से टाइप कर रखा है, हमने ई कॉम से टाइप कर रखा है, हमने एक्सप्रेस बीस से टाइप कर रखा है, हमने डिलीवरी से टाइप कर रखा है, तो हमने चार पांच जो मेजर सप्लायर्स हैं सबके साथ टाइप कर रखा है, तो वो कहलाता है थर्ड पार्टी लॉजिस्टिक सिस्टम, जिसके अंदर कंपनी किसी थर्ड पार्टी को हायर करती है इस पूरी लॉजिस्टिक सप्लाई को मैनेज करने के लिए कि मैनेज मैन्युफैक्चरर से होलसेलर के पास कहाँ जाएगा, रिटेलर के पास कहाँ जाएगा और कस्टमर के पास कैसे पहुँचेगा, ये पूरा थर्ड पार्टी का होता है, उसको चेक करना होता है, आउटसोर्स करा, मतलब ये हमने लॉजिस्टिक को पूरा आउटसोर्स करा। अब फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक क्या है सर? फोर्थ, अब थर्ड पार्टी में हमारे पास जैसे बहुत सारे ऑप्शन है, डिलीवरी है, ई कॉम है, एक्सप्रेस बीज है, ठीक है, फेडेक्स है, तो ये सारे हमारे पास क्या है, डिलीवरी पार्टनर्स है। ये तो थर्ड पार्टी, लेकिन ये हमने चूज करा, थर्ड पार्टी हमने चूज करी। फोर्थ जो लॉजिस्टिक होता है, फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक, इसके अंदर जो डिलीवरी पार्टनर चूज करने का काम भी हम आउटसोर्स करवा देते हैं, मतलब वो भी हम नहीं कर रहे कि किसको हमको देना है डिलीवरी के लिए, क्या ई कॉम को देना है, क्या एक्सप्रेस बीस को देना है, कि किसको देना है। यानी ये जो हमने आउटसोर्स करा किसी भी थर्ड पार्टी से, ये डिलीवरी का पूरा मैकेनिज्म आउटसोर्स करा, उसको आउटसोर्स देने का जो ठेका भी है, मीन्स कि किसको वर्क असाइन करना है, वो भी हमने आउटसोर्स कर लिया। मतलब ये डिलीवरी को जो असाइन करने वाला मैनेजर है वो भी आउटसोर्स कर लिया, तो इसको बोला जाता है फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक। तो ये थर्ड पार्टी तो पहले प्रीवियस चलता था, अब फोर्थ पार्टी क्यों ऐसा ऐसा क्यों होने लग गया?
पहले तो लॉजिस्टिक आउटसोर्स करने का सबसे मेन रीज़न ये है कि सबसे मेन रीज़न ये है कि ये हमको ईजी हो जाता है, कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है। क्योंकि अब मैं कहाँ कहाँ जाऊँगा, पोस्ट में ऑफिस पे जाऊँगा, वहाँ पर कोरियर करने जाऊँगा और हर जगह सब जगह जाके प्रोडक्ट डिलीवर करूँगा और फिर उसको ट्रैक करूँगा, पहुँचेगा नहीं पहुँचेगा। तो एक तो ईजी हो जाता है, कॉस्ट इफेक्टिव हो जाता है और सेकंड कस्टमर के लिए भी हेल्पफुल हो जाता है कि वो डायरेक्टली उसको कोट मिल जाता है, एक प्रोफेशनल्स बंदे होते हैं। लेकिन जब मैं जो थर्ड पार्टी को भी अगर आउटसोर्स करने जाऊं, थर्ड पार्टी को भी मैं किसी और को कहूं कि आप चूज़ करो कि मेरे को डिलीवरी को जाना है, एक्सप्रेस बीच से जाना है या ई कॉम से मेरा माल भेजना है या मैं खुद ले जाना चाहूँ, पोस्ट ऑफिस के थ्रू भेजना है, तो ये मैं अगर ये भी कह दूं, ये क्यों करा जाए ताकि मैं कंपनी का जो मेन बिजनेस है उसके ऊपर फोकस कर सकूं। और कंपनी का मेन बिजनेस क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग और नए नए प्रोडक्ट इन्वेंट करना और नए नए मार्केट सर्च करना, जो मेन आइडिया है उसके ऊपर फोकस कर सकूं। इसलिए हम फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक में चले जाते हैं, ताकि भले यहाँ पर कॉस्ट बढ़ गई है, हमारी कॉस्ट जो है वो बढ़ गई है, लेकिन उससे क्या हुआ है, उसके कंपेयर में क्या हुआ है, हमारी जो ऑब्जेक्टिव है, कंपनी का ऑब्जेक्टिव है ग्रोथ करना, वहां पर कंपनी को बेनिफिट हो जाता है। लाइक जियो इस तरीके का काम करता है। जियो क्या करता है, एक्सप्रेस बीज इनसे टाइप करने के साथ में इसके साथ में भी फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक ले लेता है। वो कहता है कि हम प्रोडक्ट ले रहे हैं, उसको असाइन करने का काम भी किसी और को दे दो, केवल हमारा एक वर्टिकल सिस्टम रखो जियो मार्ट का, जिस पे हम केवल ऑर्डर बढ़ाने की कोशिश करेंगे, हम कस्टमर को लाने की कोशिश करेंगे, जिससे हमारा ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स बढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ हो। यानी प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन पे जोर होता है, सेल्स मैक्सिमाइजेशन पे जोर होता है। जो अदर सब्सिडरी पार्ट होते हैं बिजनेस के, लाइक के delivery of the product, customer satisfaction, after sale services, return और इस तरीके के पॉइंट होते हैं, ये भी आउटसोर्स कर लिए जाते हैं। तो इसको fourth party logistic. Third party के अंदर तो हम कोरियर पार्टनर आउटसोर्स कर रहे हैं और फोर्थ पार्टनर के अंदर हम जो इसको चूज कर रहा है, जो मैनेज कर रहा है, उस पार्टी को भी आउटसोर्स कर लेते हैं, तो उसको फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक बोलते हैं। Fourth party logistic take concept the outsourcing logistic step future to introducing higher level of coordination and management. अब ये तभी करना चाहिए जब जियो टाइप आपकी एक बड़ी कंपनी हो, है ना। जब जियो टाइप आपके पास रोज के पचास हज़ार ऑर्डर आते हो, तब आप ये किसको मैनेज करना है, क्या करना है, इसको भी आउटसोर्स कर लोगे तो आपको ज़्यादा ग्रोथ में हेल्प होती है। तो ये फोर्थ पार्टी लॉजिस्टिक है। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, काफ़ी रिपीटेटिव क्वेश्चन है, तो अच्छे से इसको याद कर लीजिएगा। डिटेल आपको डिटेल वीडियोस में मिली जाएगी। बाकी ये पीडीएफ आपको थोड़े टाइम में टेलीग्राम ग्रुप पे भी मिल जाएगी। तो मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और मेरे साथ भी जुड़े रहिए। जय हिंद।